Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे पाकिस्तान के कराची इंटरनेशनल एयरपोर्ट में अचानक से ब्लास्ट हुआ है, जिसमें कहा जा रहा है कि दो चाइनीज सिटीजन्स जो थे उन लोग का डेथ हो गया। तो अगर हम लोग पास्ट में देखें, पाकिस्तान अपने तरफ से डिफरेंट टाइम में डिफरेंट क्लेम करता रहा कि भाई पाकिस्तान जो है ये बहुत ही एक सिक्योर नेशंस है, यहाँ कोई टेररिस्ट अटैक या फिर ऐसा कुछ नहीं होता। पाकिस्तान का अगर आर्मी को देखें तो वो लोग हमेशा प्राउड फील करते हैं क्योंकि उन लोगों के पास न्यूक्लियर पावर है, जिससे आगे जाके वो लोग किसी भी कंट्री के साथ मतलब वार में अगर जाता है तो ऑब्वियसली पाकिस्तान का जीतने का जो चांसेस है वो बढ़ जाता है। इसके अलावा भी अगर शहबाज शरीफ को देखें तो उन्होंने अपने तरफ से different type of peace claim जो है वो करता रहता है। वो लोग यू एन में जाके भी बहुत कुछ बोलते हैं। ऑन the other side अगर हम लोग पास्ट में हिस्ट्री देखें तो इस साल में ही अगर लगभग हर महीने मतलब जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अब देखिए कि हर टाइम पाकिस्तान में कुछ ना कुछ होता ही रहता है ये टेररिस्ट अटैक। अगर आपको डेटा चाहिए तो मैं आपको डेटा भी प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो फर्स्ट जो डेटा है वो है आपका थर्टी जनवरी का, जो पेशावर में एक सुसाइड अटैक हुआ था एक मॉस्क के अंदर, जिसमें मोर देन हंड्रेड पीपल का डेथ हुआ था। इसके बाद आता है ट्वेंटी सेकेंड फरवरी, मुस्तांग बलोचिस्तान, एक रिलीजियस प्रोसेशन चल रहा था और उसके ऊपर अटैक हुआ, जिसके वजह से बहुत सारे का डेथ हो गया। इसके बाद आता है नेक्स्ट मंथ मतलब मार्च में, मार्च सोलह क्वेटा में एक टारगेटेड शूटिंग हुआ था, जिसमें पुलिस ऑफिसर लोगों को टारगेट किया गया था। नेक्स्ट जो है आपका अप्रैल ट्वेंटी फर्स्ट, जिसमें कराची में एक पुलिस व्हीकल के बगल में एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, जिसमें जो पुलिस ऑफिशियल्स थे वो लोग सीरियसली इंजर्ड हो गए थे। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें जून टेंथ में वज़ीरिस्तान, जुलाई थर्टीएथ में कोहत में, तो अगर देखा जाए पूरा साल में हर महीने ही पाकिस्तान में कुछ ना कुछ होता रहता है। और ये जो लिस्ट पता है इसमें ऐसा नहीं है कि जो छोटा मोटा इंसिडेंट है वो मैंने इंक्लूड किया है। अगर आप छोटा इंसिडेंट को भी इंक्लूड करते हो तो आपको देखने को मिलेगा साल भर में पाकिस्तान में मोर देन सेवन हंड्रेड ये टेररिस्ट जो अटैक है ये हुआ है डिफरेंट लोकेशन पे। ये ऐसा नहीं कि एक ही लोकेशन पे हो रहा है, डिफरेंट लोकेशन पे ये अटैक होता ही जा रहा है और वही पाकिस्तान आगे जाके पीस का बात करता है। तो जो भी हो ये पाकिस्तान का सोच है। ऑन the other side हम लोग अगर देखें तो इस बार भी जो चाइनीज़ ऑफिशियल्स है उन लोगों को टारगेट किया गया। चाइनीज़ ऑफिशियल्स जो है वो एक चाइनीज़ फ्लाइट में पाकिस्तान के Karachi Airport में आ रहे थे और इसमें सिर्फ चाइनीज़ ऑफिशियल्स नहीं, इसमें चाइनीज़ जो इन्वेस्टर है, साथ ही साथ जो इंजीनियर है और जो ऑफिशियल्स है, ये तीन कैटेगरी में लोग जो है यहाँ ट्रैवल कर रहे थे और वो लोग पाकिस्तान के जो ग्वादर पोर्ट है वहाँ जाने वाले थे। आज के डेट में अगर हम लोग देखें ग्वादर पोर्ट में पास में बहुत सारे इंसिडेंट हुआ है। इसके अलावा भी अगर हम लोग अभी देखें ये जो इंसिडेंट हुआ है Karachi Airport में, एग्जैक्टली हुआ क्या, कहाँ जा रहा है कि न्यूज़ मीडिया के द्वारा कि एक टैंकर खड़ा था, वो टैंकर में अचानक ब्लास्ट। पाकिस्तान का जो अथॉरिटी है उन लोगों की तरफ से अभी तक कोई भी बयान नहीं आया। हो सकता है कि वो लोग आगे जाके ये बोले कि भाई ये जो है ये तो कोई टेररिस्ट अटैक नहीं है, ये बस टैंकर में ब्लास्ट हुआ है, वो, वो दूसरा कोई रीज़न है उससे हो सकता है। जो भी होगा ये कम्प्लीटली डिपेंड करता है पाकिस्तान का जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है वो लोग अपने तरफ से क्या एग्जैक्टली बयान देता है आगे जाके। ऑन the other side, जैसे मैंने आपको कहा कि हर महीने पाकिस्तान में कहीं ना कहीं कुछ ब्लास्ट होता रहता है जिसमें कैजुअलिटीज़ भी होते हैं। अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आता है इनमें, तो पाकिस्तान तो बस यूज टू हो गया है। हो सकता है कि पाकिस्तान का जो अथॉरिटी है वो लोग अपने तरफ से सोच रहे हैं कि भाई इस बार हम लोग क्या कहें, कोई नया रीज़न बताए जिससे हो सकता है कि हम लोग पुराना जो स्टेटमेंट दिए जब भी पाकिस्तान में ब्लास्ट होता है हर महीने, उस स्टेटमेंट के साथ ये स्टेटमेंट जो है ये मैच नहीं करना चाहिए। तब आगे जाके पब्लिक सोचेगा भाई हर बार तो ऐसे ही होता है, कोई ना कोई मर जाता है और आप लोग आके ये स्टेटमेंट चिपका देते हो कि भाई ये ये हुआ है। सेम स्टेटमेंट सुन सुन के पब्लिक भी बोर हो सकता है, हो सकता है कि इसलिए वो लोग कुछ टाइम ले रहा है, उसके बाद कोई नया स्टेटमेंट अपने तरफ से आगे जाके पब्लिश करे। तो जो भी होगा वो हम लोग को आगे जाके पता चल जाएगा। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें एग्जैक्टली क्या हुआ था, एग्जैक्टली एक चाइनीज़ फ्लाइट जिसमें चाइनीज़ इन्वेस्टर थे, चाइनीज़ इंजीनियर थे, साथ ही साथ चाइनीज़ ऑफिशियल्स जो पर्सन है वो लोग भी थे। तो लगभग चालीस पचास जो चाइनीज़ सिटीजन थे वो लोग उसमें थे। वो लोग ट्रैवल कर रहे थे, वो लोग अपने तरफ से Karachi Airport में लैंड किए और ये जो लैंड करने के मतलब कुछ ही टाइम के बाद ही ये ब्लास्ट हुआ। तो जैसे हम लोग को पता है कि पाकिस्तान के जो अथॉरिटी है उन लोग के द्वारा अभी भी कुछ बयान नहीं दिया गया है। On the other side B L A मतलब बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी जो है वो लोग अपने तरफ से क्लेम किया है कि ये जो अटैक है, ये जो ब्लास्ट हुआ है BLA के द्वारा किया गया है। प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें पाकिस्तान में एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट करके रखा है चाइना, और ये पहली बार नहीं है कि चाइनीज़ ऑफिशियल्स के ऊपर अटैक हो रहा है। अगर हम लोग पास्ट में भी देखें बहुत बार चाइनीज़ ऑफिशियल्स को बहुत बार टारगेट भी किया गया है। ऑन the other side जब चाइनीज़ इन्वेस्टर आ रहा है, साथ ही साथ चाइनीज़ इंजीनियर आ रहे हैं, इवन चाइनीज़ ऑफिशियल्स आ रहे हैं, at that point of time no doubt airport एक हाई सिक्योरिटी जोन है, उसके ऊपर अगर कोई भी दूसरा कंट्री का सिटीजन्स आता है वो भी इस लेवल पे जो लोग कंट्री में इन्वेस्ट करेगा at that point of time security जो है वो नेक्स्ट लेवल पे होगा। और इसी सिक्योरिटी के बीच में BLA अपने तरफ से ये ब्लास्ट प्लान किया और उसको सक्सेस भी कर दिया। On the other side Pakistan government के जो अथॉरिटी थे या जो सिक्योरिटी पर्सन थे वो लोग बैठे बैठे बस देखते ही रह गए। अभी तक जो इन्फॉर्मेशन मिला है उसमें कहा जा रहा है कि दो चाइनीज सिटीजन का डेथ हो गया है और बाकी बहुत सारे चाइनीज सिटीजन जो है वो सीरियसली इंजर्ड है। तो आप समझिए एक दूसरा कंट्री का सिटीजन अगर दूसरा कंट्री में आता है तो ऑब्वियसली उन लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड करना पाकिस्तान का जिम्मेदारी है। जब एक ऐसा सिटीजन है ये लोग आगे जाके पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेगा, हो सकता है कि इससे पाकिस्तान के इकोनॉमी को सपोर्ट मिले या फिर पाकिस्तान में जॉब क्रिएटेड हो जिससे पाकिस्तान के जो नॉर्मल सिटीजन है उन लोगों का लाइफ थोड़ा सा बेटर साइड में जाए। तो जो भी हो, ये सब सोचने के बाद भी पाकिस्तान गवर्नमेंट इस बात को लेकर सीरियस नहीं है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, इसको अगर जानना है तो आप थोड़ा सा पास्ट में चलिए। ये ग्वादर पोर्ट का इशू को लेके पहले भी पाकिस्तान में अगर हम लोग देखें डिफरेंट टाइम में जो चाइनीज सिटीजन्स है उन लोगों के ऊपर टारगेट किया गया है। और एक बार तो आपका पीपल का डेथ भी हुआ था, जिस टाइम में शी जिनपिंग बहुत गुस्सा हो गया था। शी जिनपिंग के तरफ से कहा गया था कि भाई अगर ऐसा ही चलता रहा at that point of time हम लोग आगे जाके पाकिस्तान में जो भी हम लोग का जो इन्वेस्टमेंट है या फिर जो भी काम है, जो भी प्रोजेक्ट है, हम लोग सब कुछ स्टॉप कर देंगे। At that point of time Pakistan के द्वारा कहा गया था कि भाई हम लोग जो है आप लोग को मतलब जो भी चाइनीज सिटीजन आएगा पाकिस्तान, उन लोगों को ज़्यादा सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे, उन लोगों को और भी अच्छी तरह से हम लोग मतलब ट्रीट करेंगे, उन लोगों को एकदम टॉप नॉच सिक्योरिटी जो है पाकिस्तान का वो प्रोवाइड किया जाएगा। और इसके बदले आगे जाके चाइनीज़ जो है वो अपना जो प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट करेगा, जिस जिसे आगे जाके हो सकता है कि भाई पाकिस्तान का जो इकोनॉमी है उसमें कुछ सपोर्ट मिले। तो जो भी हो at that point of time ये कहा गया था, उसके बाद सिक्योरिटी जो है वो भी पाकिस्तान की तरफ से एनहेंस किया गया था। और आज देखिए ये क्या हुआ, एग्जैक्टली सेम इंसिडेंट फिर से हो गया। और पाकिस्तान का जो गवर्नमेंट है वो चुप बैठा रहा। पाकिस्तान का गवर्नमेंट के द्वारा अभी भी कोई स्टेटमेंट नहीं आया। हो सकता है कि आगे आएगा at that point of time Chinese government क्या कहता है इसको लेके, ये देखना है। नॉर्मली हम लोग देखते हैं कि चाइनीज़ गवर्नमेंट कोई भी इशू को इतना ज़्यादा हाईलाइट नहीं करता है या फिर इतना ज़्यादा पब्लिक नहीं करता। हो सकता है कि इस बार भी शी जिनपिंग इसको ज़्यादा हाईलाइट नहीं करे, मगर पाकिस्तान को तो इसका जवाब देना ही पड़ेगा सबके सामने। इसके अलावा भी अगर हम लोग BLA को देखें जो क्लेम कर रहे हैं कि भाई हम लोग ये अटैक किए थे, तो, तो आज नहीं, BLA बहुत सालों से बलोचिस्तान का जो रिसोर्सेस है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए लड़ रहा है। और BLA का प्रेजेंटली कहना है कि भाई बलोचिस्तान में जो रिसोर्सेस है वो रिसोर्सेस पाकिस्तान क्या कर रहा है, पाकिस्तान के कुछ लीडर्स मिलके चाइना के साथ वहाँ से वो रिसोर्सेज को उठा रहा है और वही रिसोर्सेज को पाकिस्तान चाइना के हेल्प से बाहर में बेच दे रहा है या फिर उन लोग अपने यूज़ के लिए कर रहे हैं। ऑन the other side आज के डेट में अगर देखा जाए बलोचिस्तान जो एरिया है वहाँ के जो सिटीजन है उन लोगों को कुछ भी बेनिफिट नहीं मिल रहा है। ये बात एक तरह से देखा जाए तो ये बात सही है, ये कोई गलत बात नहीं है। आज के डेट में भी अगर आप बलोचिस्तान में जो रहते हैं, पाकिस्तान के जो सिटीजन है जो बलोचिस्तान में रहते हैं, उन लोगों का अगर लाइफ स्टाइल देखेंगे तो जो बेसिक नेसेसिटी है वो भी उन लोगों को नहीं मिलता। दो वक्त का खाना नहीं मिलता, बिजली नहीं मिलता, एक ड्रिंकिंग वाटर जो मतलब साफ ड्रिंकिंग वाटर वो भी नहीं मिलता। On the other side Pakistan government इसको लेके कभी भी यू एन में जाके या कहीं भी जाके इसको लेके कुछ बात नहीं करेगा, क्योंकि अपना जो कंट्री है उसमें अपना फॉल्ट है, इसलिए पाकिस्तान गवर्नमेंट कभी भी इसको आगे जाके राइज नहीं करेगा। और BLA इसके लिए ही लड़ रहे इतना सालों से। BLA हमेशा चाहता है कि बलोचिस्तान का अगर आप रिसोर्सेज यूज़ करो तो ऑब्वियसली बलोचिस्तान के जो सिटीजन्स है उन लोग का जो लाइफस्टाइल है उसमें कुछ तरक्की है, उन लोग का जो इकोनॉमी है उसमें कुछ ग्रोथ हो। On the other side Pakistan ये बलोचिस्तान में कुछ भी काम नहीं कर रहा है, सिर्फ वहाँ का जो रिसोर्सेज है उसको यूज़ कर रहा है, जिसको लेके BLA बहुत सालों से गुस्सा है और वो लोग अपना जो ये वार है अगेंस्ट पाकिस्तान गवर्नमेंट वो चलाते जा रहा है। आज के डेट में अगर हम लोग देखें बहुत बार बलोचिस्तान में अटैक हुआ है, इवन जो चाइनीज़ सिटीजन्स है उन लोग के ऊपर डिफरेंट टाइम अटैक हुआ है, जिसको लेकर मैंने जैसे कहा आपको उसके जिनपिंग भी बहुत गुस्सा हो गया, इस बार फिर से हुआ। आगे जाके पाकिस्तान का क्या बयान आता है वो भी मैटर करता है। On the other side Pakistan जैसे क्लेम कर रहा था कि भाई हम लोग अभी इंटरनेशनल मैचेस जो है वो पाकिस्तान में खिलाएंगे, ऑन the other side हम लोग एस सी ओ भी कर रहे हैं पाकिस्तान में, तो आगे जाके एग्जैक्टली क्या होगा। चलिए इंटरनेशनल मैच का तो बात ही छोड़ देते हैं, क्योंकि हम लोग को पता है दुनिया में बहुत सारा टीम है जो लोग पाकिस्तान में आना ही नहीं चाहता है कि भाई हम लोग इंटरनेशनल टीम हम लोग पाकिस्तान में जाकर नहीं खेलेंगे, हम लोग दूसरा कोई भी कंट्री में चला जाता है। ऐसे बहुत सारा मुस्लिम कंट्रीज में जो लोग पाकिस्तान में आके खेलना पसंद नहीं करता है, क्योंकि ये जो सिक्योरिटी रीजन है ये वन ऑफ the major है, कभी भी किसके ऊपर अटैक हो जाएगा तो पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी पता नहीं। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें, पाकिस्तान अपने तरफ से एस सी ओ समिट ऑर्गेनाइज कर रहा है, जिसमें पाकिस्तान का कहना था कि भाई इंडिया का जो पी एम है मोदी जी उसको भी आना चाहिए, क्योंकि ये one of the major attraction होगा उन लोगों के लिए कि भाई देखिए मोदी जी भी पाकिस्तान आए, हम लोग ऐसे तरक्की किए कि मोदी जी भी आ गए देखने। On the other side Modi ji इसमें नहीं जाएंगे, हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जयशंकर साहब इसमें जाके ज्वाइन करेगा। मतलब एक बात तो तय है कि अगर मोदी जी नहीं जाते तो ये पाकिस्तान को एक डायरेक्ट मैसेज है कि भाई आप लोग कुछ भी कर लो, आप लोग का समिट कर लो, ये कर लो, वो कर लो, at that point of time Modi ji is not interested in Pakistan. On the other side Jaishankar साहब जब जा रहे हैं तो अगर आप पास में जयशंकर साहब का जो स्टेटमेंट आता है वो आप फॉलो करते हैं तो आपको पता है कि आगे जाके जयशंकर साहब का अगर वो पाकिस्तान जाते हैं एस सी ओ सबमिट में at that point of time उनका जो स्टेटमेंट आएगा वो हम लोगों को मतलब बहुत ही एक अच्छा सा स्टेटमेंट हम लोग को देखने को मिलेगा जयशंकर साहब को लेकर। इसके अलावा भी अगर पाकिस्तान मीडिया कभी जयशंकर साहब को कुछ उल्टा उल्टा पूछ लेते हैं तो उसमें भी जो आंसर मिलने वाला है वो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो देखने में हम लोग को लगेगा कि भाई कोई ऐसा एक इंडियन गया है पाकिस्तान में जो पूरा पाकिस्तान का जो मीडिया है या फिर जो पूरा पाकिस्तान पे भारी पड़ रहा है। तो जो भी होगा जयशंकर साहब का आगे एग्जैक्टली वो जाते हैं या नहीं इस इंसिडेंट के बाद, on the other side S C O summit जो है वो एग्जैक्टली उसमें कौन कौन सा कंट्री आएगा, क्योंकि ये जो इंसिडेंट है ये no doubt one of the major incident है। अगर एयरपोर्ट पे अटैक हो सकता है जो हाई सिक्योरिटी जोन है वो भी दूसरा कंट्री के सिटीजन के ऊपर, तो हो सकता है कि कल जाके कोई भी दूसरा कंट्री के जो मिनिस्टर है उन लोगों के ऊपर भी अटैक करे कोई ना कोई। At that point of time Pakistan government क्या आंसर करेगा। सो नो डाउट ये जो इंसिडेंट है ये कोई नया इंसिडेंट नहीं है पाकिस्तान में। ऑन the other side अगर देखा जाए पाकिस्तान गवर्नमेंट का जो होश है वो अभी भी नहीं आया है, क्योंकि बहुत सारे चाइनीज़ का डिफरेंट टाइम में पाकिस्तान में टारगेट किया गया है और वो चाइनीज़ का डेथ भी हुआ है। On the other side Pakistan government क्या कर रहा है ये कम्प्लीटली शहबाज शरीफ को पता है, या फिर हो सकता है कि पाकिस्तान के मिलिट्री को पता है, क्योंकि शहबाज शरीफ भी एक लिमिट तक उनको पता रहता है, ज़्यादातर जो पता रहता है वो है पाकिस्तान का आर्मी को। तो ऑब्वियसली आगे जो भी हो, अगर जयशंकर साहब जाते हैं at that point of time हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम लोग को कुछ मतलब एकदम धमाकेदार कुछ स्पीच सुनने को मिले आगे जाके, जिसमें हम लोग भी इंस्पायर भी हो जाए जयशंकर साहब का जो स्पीच का मैं बात कर रहा हूँ। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर ऐसे ही आपको और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना है तो मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P U L में जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस है, जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो सोच है एग्जैक्टली आपको जिस तरह का वीडियो पसंद है वो सोच उन तक पहुंचता है, और हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर ले जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि डिफरेंट टाइम में वीडियोज आते हैं, जब भी आएगा आपके पास थोड़ा नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। ऑन the other side ये वीडियो देखने के लिए thank you.